नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। Bihar के सियासी गलियारों में एक बार फिर से हलचल तेज हो गई है। सियासी बाजार इस बात को लेकर गर्म है कि क्या वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी फिर से एनडीए में वापसी कर सकते हैं। देखिए, पूरी जानकारी हम आपको देंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको एक तस्वीर दिखा रहे हैं। आप इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, आप देख सकेंगे कि मुकेश सहनी के साथ नीतीश कुमार के सबसे करीबी मंत्री कहे जाने वाले Bihar सरकार में मंत्री अशोक चौधरी, दोनों के बीच बातचीत हो रही है। आखिर ये बातचीत क्या है, चलिए इसकी जानकारी दे देते हैं। दरअसल एनडीए में मुकेश सहनी की वापसी को लेकर लगातार कयासों का बाजार तेज है। बीजेपी की ओर से ऑफर भी दिए जा रहे हैं। इस बीच सीएम नीतीश कुमार के करीबी मंत्री अशोक चौधरी ने मुकेश सहनी से बीते दिनों देर शाम मुलाकात की है। पटना स्थित मुकेश सहनी के आवास पर दोनों की मुलाकात हुई। इस मुलाकात के बाद अब अटकलों का बाजार गर्म हो गया है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या इस मुलाकात के पीछे मुकेश सहनी के एनडीए में वापसी का ही वजह है। देखिए, दरअसल मुकेश सहनी के पिता की कुछ दिनों पहले ही निर्मम तरीके से हत्या की गई थी। ऐसे में कहा अब यह जा रहा है कि इस घटना के बाद अशोक चौधरी वीआईपी प्रमुख से मिले नहीं थे। अशोक चौधरी मुकेश सहनी से मिले नहीं थे और जो विपक्ष है वो इस पूरे मामले पर यह जवाब दे रहा है कि कहीं ना कहीं मुकेश सहनी पलटने की तैयारी में है। अपनी संवेदना प्रकट करते हुए जो अशोक चौधरी हैं वो मुकेश सहनी से मुलाकात करने गए थे। राजनीतिक गलियारे में यह भी कहा जा रहा है। हालांकि राजनीतिक दृष्टि से देखें तो इस मुलाकात की टाइमिंग काफी महत्वपूर्ण है। बता दें कि मुकेश सहनी ने हाल ही में सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर अपनी प्रोफाइल फोटो बदली है, तिरंगे की तस्वीर लगाई है। हर घर तिरंगा अभियान बीजेपी की ओर से चलाया जा रहा है। बीजेपी के तमाम नेताओं ने अपनी भी प्रोफाइल को बदला, हर घर तिरंगे की तस्वीरें लगाई। इसके बाद चर्चा शुरू हो गई है कि क्या मुकेश सहनी एनडीए में वापसी करेंगे। हालांकि मुकेश सहनी ने पहले ही कहा है कि तिरंगा कोई बीजेपी का झंडा नहीं हो सकता है, ये हम सभी का शान है। ऐसे में कोई अनुमान लगा सकता है कि वो महागठबंधन छोड़ रहे हैं या फिर एनडीए में जा रहे हैं। ये तो कयासों का बाजार तेज है, कोई भी बोल सकता है। देखिए, स्पष्ट तौर पर अगर कहें तो मजबूती के साथ महागठबंधन के साथ मुकेश सहनी नजर आए हैं। लोकसभा चुनाव की बात कर लें तो उसमें भी मुकेश सहनी तेजस्वी यादव के साथ हर कदम पर कदम से कदम मिलाते नजर आए। बता दें कि एनडीए के कई नेताओं ने यह तक कहा है कि मुकेश सहनी आते हैं तो उनका स्वागत किया जाएगा। Bihar सरकार के मंत्री प्रेम कुमार ने भी मुकेश सहनी के मामले पर कल बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि लोकतंत्र में सभी को अधिकार है अपनी इच्छा अनुरूप काम करने का। अगर वो एनडीए में आ रहे हैं तो इसमें बुराई क्या है। अब देखिए, दोनों नेताओं के मुलाकात की टाइमिंग का हम जिक्र कर रहे थे। हम आपको यह भी बता दें, जो राजनीति सूत्र है उसके मुताबिक करीब 45 मिनट तक दोनों के बीच मुलाकात हुई है। देखिए, काफी बड़ा समय का देखिए, काफी लंबा समय है, 45 मिनट तक एक कमरे में दोनों नेताओं के बीच मुलाकात हुई है। दोनों के बीच ताजा राजनीतिक हालात, स्वास्थ्य, परिवार सहित अन्य मुद्दों पर चर्चा हुई होगी, ये तो जाहिर सी बात है। इसके बाद एक बार फिर ये अब चर्चा जोरों पर है कि क्या मुकेश सहनी का मन डोल रहा है। हालांकि वीआईपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता की तरफ से ये कुछ भी साफ नहीं कहा गया है। उन्होंने इस पूरे मामले पर जवाब दिया, उन्होंने कहा कि ये सब अफवाह है। साथ ही बता दें कि दोनों नेताओं का ये मुलाकात राजनीति की जगह पारिवारिक बताया जा रहा है। वीआईपी की तरफ से दोनों नेताओं के बीच व्यक्तिगत संबंध की बातें सामने आ रही है, लेकिन राजनीति दृष्टिकोण से जो ये 45 मिनट की मुलाकात है ये काफी ज्यादा अहम है, क्योंकि बंद कमरे में दोनों नेताओं के बीच क्या बातचीत हुई है, जिस तरीके से Bihar की राजनीति में ये हवा उड़ रही है कि मुकेश सहनी का मन डोल रहा है, तो ये मुलाकात बेहद अहम मानी जा सकती है। क्योंकि Bihar में अगर बात कर ले तो नीतीश कुमार का इस बार वर्चस्व काफी ज्यादा देखा गया लोकसभा चुनाव में। ऐसे में जदयू की अगर बात कर ले तो जदयू के तरफ से अशोक चौधरी जो है वो मुकेश सहनी से मिलने पहुंचे हैं और ऐसे में दोनों नेताओं के बीच 45 मिनट के जो मुलाकात हुई है, इसके बाद ये कहा जा रहा है कि मुकेश सहनी का मन डोल रहा है और मुकेश सहनी को एनडीए गठबंधन में आने के लिए ही शायद अशोक चौधरी को भेजा गया है। दोनों के बीच मुलाकात हुई है। आपको क्या लगता है मुकेश सहनी क्या एनडीए में फिर से वापसी करेंगे? आप हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। darsh news पर खबरों का सिलसिला जारी है, आप देखते रहे darsh news. अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही हमारे Facebook, Instagram और Twitter पेज को भी फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।